Hello friends, good morning all of you. मैं Sunil Sharma, your English teacher, your heartily welcome in again in Vivekananda online classes. आप सबका फिर से हार्दिक अभिनंदन है विवेकानंद के ऑनलाइन क्लासेस में। दोस्तों की आपने देखा होगा अपने पिछले ऑडियो लेक्चर में Adverb का टॉपिक चल रहा है। Adverb को एक बार मैं फिर से दूसरे तरीके से क्लियर करता हूँ। वैसे मैंने बताया था कि वे शब्द जो वाक्य में क्रिया की विशेषता बताई या विशेषण एडजेक्टिव की बताए या फिर किसी दूसरे क्रिया विशेषण की बताए, उनको हम Adverb कहते हैं। आज उसी बात को मैं नए सिरे से दूसरे तरीके से समझा रहा हूँ। Adverb क्या है? Adverb क्रिया के बारे में अतिरिक्त सूचना देते हैं हमें। जैसे I work neatly, मैंने कार्य किया, इसमें क्रिया क्या है? वर्क। नीटली यानी सफाई से। Adverb क्या है? Adverb यानी क्रिया विशेषण। ये हमेशा विशेषण के बारे में भी अतिरिक्त सूचना देने का काम करते हैं। जैसे he is fully deep, वह अब डीप, वह डीप क्या है? बहरा, ये विशेषण है। और Adverb इससे पहले फुली, वह पूर्णतः बहरा है। नेक्स्ट है Adverb क्या है? Adverb वो है दोस्तों जो किसी दूसरे क्रिया विशेषण के बारे में अतिरिक्त सूचना देने का काम करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए शी सिंग्स वेरी नाइसली। अब इसमें दो है, एक तो वेरी और एक है नाइसली। तो नाइसली वे के बारे में कौन बता रहा है? वेरी, वह बहुत अच्छा गाती है, वह बहुत अच्छा गाती है। इस तरीके से दोस्तों अपन ने वंस अगेन समझने का प्रयास किया है दोबारा से कि विशेषण क्या है। विशेषण वो है जो क्रिया के बारे में अतिरिक्त जानकारी देते हैं। जैसे ठीक वैसे ही है ये, जैसे विशेषण जो होते हैं ना, सॉरी Adverb वो है, Adverb यानी क्रिया विशेषण और एडजेक्टिव यानी विशेषण। एडजेक्टिव तो स-, दोस्तों मैं आपको बता दूं कि केवल संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, पर क्रिया विशेषण वो होते हैं जो क्रिया के बारे में अतिरिक्त ज्ञान देते हो या विशेषण के बारे में अतिरिक्त ज्ञान देते हो या फिर किसी दूसरे क्रिया विशेषण के बारे में अतिरिक्त जानकारी, उसका विस्तृत रूप, उसका एक्सप्लेन करते हो, उसकी विशेषता बताते हो, उन्हें हम Adverb कहते हैं। <coughs> पिछले ऑडियो लेक्चर में मैंने आपको अब इसको सामूहिक रूप से तीनों बातों को एक साथ ही लिख सकते हैं। एक क्रिया विशेषण वह शब्द होता है जो वाक्य में क्रिया विशेषण या किसी दूसरे क्रिया विशेषण के बारे में हमें अतिरिक्त सूचना या उसका विस्तारित रूप बताता है, उसकी विशेषता बताता है। पिछले ऑडियो लेक्चर में मैंने आपको सर, आपको सबको दो Adverb के रूप पढ़ाए थे, काइंड्स ऑफ Adverb, यानी Adverb कितने प्रकार के होते हैं उनमें सब दो पढ़ा चुका था मैं, Adverb ऑफ टाइम और Adverb ऑफ स्पेस, समय से संबंधित और स्थान से संबंधित। तीसरा अपना आता है Adverb ऑफ मैनर्स, व्यवहारिक क्रिया विशेषण। ये वे विशेषण होते हैं, क्रिया विशेषण होते हैं दोस्तों जो स्पष्ट करते हैं कि वाक्य में जो कार्य हो रहा है वो कैसे या किस तरीके से हो रहा है।
हो रहा था या हो रहा है या हो रहा होगा। वाक्य में जो कार्य हो रहा है वो कैसे हो रहा होगा या किस तरीके से हो रहा था या हो रहा है या हो रहा होगा, ये हमें बताते हैं। इसलिए इनको व्यवहारिक क्रिया विशेषण कहते हैं और इंग्लिश में दोस्तों Adverb ऑफ मैनर कहते हैं। जैसे सी स्माइल स्वीटली, अब इसमें वर्ब है स्माइल, इसके बारे में स्वीटली वह मधुरतापूर्वक मुस्कुराती है, तो स्वीटली शब्द Adverb है, ये विशेषता बता रहा है क्रिया की, यानी क्रिया को एक्सप्लेन कर रहा है, उसकी व्याख्या कर रहा है, उसका तरीका बता रहा है। Students have entirely revise their course, revise इसमें वर्ब है, इसके बारे में एंटायरली यानी पूर्णतः, विद्यार्थियों, विद्यार्थी अपने पूरे कोर्स को पुनः रिवाइज यानी पुनः दोहरान कर चुके हैं। इस तरीके से आपका तीसरा Adverb है। चौथा जो आपका आता है दोस्तों Adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी से समझ गए होंगे आवृत्तिवाचक, इसी को नंबर भी कहते हैं, संख्यात्मक क्रिया विशेषण। वे क्रिया विशेषण या यूँ कह दूँ वो वे Adverb जो हमें वाक्य में किसी भी कार्य की आवृत्ति को बताते हैं, ये बताते हैं कि कितनी बार ये काम होता है, उन्हें हम आवृत्तिवाचक या संख्यावाचक Adverb अर्थात क्रिया विशेषण कहते हैं। इनको अंग्रेजी में वही Adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी या Adverb ऑफ नंबर के नाम से जाना जाता है। <coughs> दोस्तों इसको समझो, सी ऑलवेज अटेंडेंस स्कूल, वह हमेशा, अब ऑलवेज यानी हमेशा विद्यालय में उपस्थित रहती है। आई सो हिम ट्वाइस, मैं उसको दो बार देखा था, तो अब यह दो बार Adverb है, ये दो बार आपका, मैंने Adverb ए डी वी यानी Adverb, वर्ब है सी सा सीन, सेकंड फॉर्म में पास्ट इंडेफिनिट टेंस है दोस्तों सा, उसके लिए ट्वाइस दो बार, तो ये आपका आवृत्ति वाचक विशेषण हो गया। दोस्तों समझ रहे होंगे कि क्या कहना चाह रहा हूँ, आवृत्तिवाचक क्रिया विशेषण हो गया ये। नेक्स्ट आपका पाँचवें नंबर का Adverb ऑफ डिग्री भी कह सकते हो या क्वांटिटी, हिंदी में इसको मात्रात्मक क्रिया विशेषण के नाम से जाना जाता है। वे Adverb जो हमें किसी भी कार्य की, किसी भी कार्य का कितना भाग हो चुका है या कितना कार्य हुआ है अब तक, उसकी जानकारी देते हैं, उन्हें हम दोस्तों मात्रात्मक क्रिया विशेषण कहते हैं। इनको अंग्रेजी में वही Adverb ऑफ डिग्री, Adverb या फिर Adverb ऑफ क्वांटिटी, दोनों नामों से जाना जाता है। She is rather busy, rather means बल्कि, वह बल्कि बिजी है, व्यस्त है। He is nearly tired, वह लगभग थकी हुई है। तो लगभग ये लगभग बता रही है, मात्रात्मक रूप को बता रहे हैं, और उसमें रोदर में भी बल्कि एक मात्रा का अर्थ निकल के आ रहा है कि कितनी मात्रा में कोई कितना व्यस्त है, वह लगभग बहुत थकी हुई है और वह बल्कि बिजी है। तो ये दोनों मात्रात्मक रोदर और नियरली इसमें दोनों मात्रात्मक क्रिया विशेषण है दोस्तों, Adverb है। इस तरीके से अपन ने अपने, अपने इस ऑडियो लेक्चर में तीन फर्स्ट ऑफ ऑल तो Adverb को दोबारा से समझा है और फिर तीसरे नंबर थर्ड, थर्ड नंबर के Adverb, Adverb ऑफ मैनर को, उसके बाद में अपन ने चौथे नंबर के Adverb ऑफ, Adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी और फिर पाँचवें नंबर वाले को समझा है। तो दोस्तों आपको please listen my audio again and again and try to understand with word meaning. Okay, go ahead, best of luck.